नमस्कार दोस्तों आज के इस नए एपिसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसा चमत्कारी anti ageing नुस्खा बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने चेहरे की उम्र यानी जो बढ़ती उम्र है बिल्कुल रोक देंगे और आपका चेहरा हमेशा नौजवान और हमेशा एकदम स्किन एकदम टाइट रहेगी और आप हमेशा जवान दिखेंगे। दोस्तों ये नुस्खा जो मैं लाया हूँ वो है चावल के पानी का, जो आपके फेस पर नहीं आने देगा बिल्कुल भी एजिंग का एक भी निशान। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने अब तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो इसे नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए लाते हैं ज़बरदस्त टिप्स जिससे आप घर पर ही अपनी औषधि बना सकते हैं और एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। तो दोस्तों हमारे साथ जुड़ जाइए और एक स्वस्थ जीवन की हमारे साथ शुरुआत कीजिए। तो दोस्तों बिना वक्त गवाए हमें डायरेक्ट आता हूं अपनी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहली बात, चावल का पानी हमारे लिए बहुत सेहतमंद होता है। जो लोग चावल धोने के बाद उस पानी को फेंक देते हैं वो सही माने बहुत ही बड़ा अपने लिए गलत काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं कहूँगा कि इस पानी को ना इस्तेमाल कर कर वो बहुत ही ज़्यादा अपने साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ आपको खुद ही पता लग जाएगा थोड़ी देर में, आप वीडियो देखते रहें। दोस्तों इसमें कई पौष्टिक तत्व ऐसे होते हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। कमाल की बात तो यह है कि शोध के अनुसार पाया गया है कि इस पानी को पीने से कब्ज की शिकायत भी दूर हो जाती है। अब आप जान लीजिए कि जो लोग इस पानी को फेंक देते हैं वो क्या नुकसान कर रहे हैं, यानी मतलब वो बाहर से दवाइयाँ तो खरीद लेंगे अपनी हज़ारों रुपए की, लेकिन जो घर की जो मौजूद जो बिल्कुल नेचुरल चीज़ें हैं हमारे पास, जो प्रकृति ने हमें अपने दिए हैं तोहफे, वो सब फेंक देना बहुत ही गलत बात है। तो दोस्तों मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। दोस्तों बेशक घर में खाने में जो चावल आप बनाते हैं आप वही चावल इस्तेमाल करें। उन्हें पके हुए चावल तो आप खाते ही हैं, लेकिन क्या आपने कभी चावल का पानी पिया है? सुनकर भले ही आपको बड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन पके हुए चावल का पानी पीने से सेहत के लिए वो आपके बहुत फायदेमंद रहता है। यदि आप नहीं जानते तो आज की वीडियो आप इस चावल के पानी के बेमिसाल फायदों के बारे में ज़रूर देखें। दोस्तों चावल पक जाने के बाद जब आप इन्हें निकालते हैं तो बचा हुआ पानी फेंकने के बजाय पानी को काम में लीजिए, ठीक है, उस पानी को फेंकिए नहीं।
ये आपके शरीर के लिए ऊर्जा का बेहतरीन स्रोत है और जो कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है। सुबह के समय इस पानी को पीना एनर्जी बूस्टर की तरह होता है, जो बहुत ही बढ़िया काम करता है। चावल का पानी, जी हाँ, चावल का पानी आपको किस तरह से बेस्ट इस्तेमाल करना है, बेस्ट आपको रिजल्ट्स देगा, मैं बताता हूँ आपको। चावल के अलावा इसका पानी भी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। चावल को पकाने में इस्तेमाल होने वाला पानी में गुण छुपे होते हैं बहुत बेशुमार। ये चेहरे व बालों को भी बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। जिन महिलाओं को चेहरे या बालों की समस्या है वो इस पानी को ज़रूर इस्तेमाल करें। दोस्तों, इसमें कई पौष्टिक तत्व ऐसे मौजूद हैं जैसे विटामिन्स, प्रोटीन्स, एंटीऑक्सीडेंट्स इसमें जो पाए जाते हैं। इससे आपकी स्किन बहुत ही खिली खिली महसूस करती है और आपकी स्किन के जितने भी सूखेपन व कील मुहासे की जो समस्या है उन सभी से आपको बिल्कुल निजात दिलाता है। और जिन लोगों को जल्दी बुढ़ापा आने की समस्या होती है वो उन सभी को, या जो जवान भी हैं उनको, उन सभी के लिए ये जल्द बुढ़ापा आने से उनको रोकता है। एजिंग के लिए इसमें कमाल की इसके अंदर गुण है। इसकी मदद से आपके जो एजिंग की जो समस्या है वो बिल्कुल थम जाएगी। दोस्तों, इसके लिए हमें करना क्या है अब मैं आपको बता देता हूँ। चावल अगर छान कर आप ले रहे हैं, छान कर पानी अलग करें और इसे चेहरे पर करीब 15 मिनट तक मसाज करें। ठीक है, मसाज करने के बाद साफ पानी से चेहरे को धो लें। अब आप पूछेंगे कि पानी कैसा चाहिए। देखिए, मैंने चावल को धोया था। चावल को धोने के बाद ऐसा पानी मिलता है चावल का, सफ़ेद सा पानी रहता है, इसके अंदर भी बहुत ही फायदेमंद पानी होता है। इसको आपको करना यह है कि अपने हाथों में लेके, ठीक है, हाथों में लेके, या सबसे बेस्ट तरीका है रुई में डुबोकर इसको आपको अपने चेहरे पर लगाना है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। आपको एक ऐसी रुई लेनी है। रुई लेने के बाद आपको इसे अपने चेहरे से अच्छे से भिगोना है और इसे अपने चेहरे पर 15 मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है। मैं दिखाता हूँ कैसे आपको अपने चेहरे पर अच्छे से 15 मिनट तक मसाज करें। ठीक है, मसाज करने के बाद आपको साफ पानी से अपने चेहरे को धो लेना है। इसके अलावा इस पानी को पीने से आपकी कब्ज की शिकायत भी दूर होती है। पानी की जो दूर करने की ये बीमारी दूर करने के लिए आप इस चावल के पानी को इस्तेमाल कर सकते हैं। डिहाइड्रेशन की जो समस्या कई लोग गर्मियों में जिनको अधिक होती है, वो भी चावल का पानी पीने से अपनी डिहाइड्रेशन की समस्या से बच सकते हैं। बुखार होने पर भी चावल का पानी पी सकते हैं। इससे शरीर में पानी की कमी कभी नहीं होती और ज़रूरी पोषक तत्व भी शरीर को मिल जाते हैं। इस पानी में भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स, अमीनो एसिड्स होते हैं जो बॉडी को हमेशा बहुत ही ज़्यादा एनर्जी प्रदान करते हैं।
दोस्तों ये पानी नहीं, मामूली पानी तो मैं कहूँगा ही नहीं कभी इसे, ये एकदम एनर्जी ड्रिंक की तरह मैं कहूँगा इसको, चावल के पानी को। तो दोस्तों अगली बार आप जब भी चावल बनाएं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें और इस पानी को कभी भी फेंकें नहीं। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और मैं चाहूँगा कि आप अपने सभी मित्रजन, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को इस बारे में ज़रूर जानकारी दें, क्योंकि चावल का पानी से वो भी अब तक शायद इस बेशुमार फ़ायदे वाली चीज़ को ना जानते हों और शायद इसकी मदद से उनके स्वास्थ्य में बहुत लाभ हो और उसकी दुआएं आपको भी मिले। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट के माध्यम से हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें, ताकि हम अपने वीडियो में और भी अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आएँ। और अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप अपनी प्रॉब्लम्स हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर शेयर करें। दोस्तों हम अगली बार जल्द मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.